अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. आज हम बना रहे हैं रेस्टोरेंट में मिलने वाले बहुत ही टेस्टी Turkey soup की रेसिपी। नूडल्स और चिकन वाला ये सूप हर एक को बहुत ज़्यादा पसंद आता है। महँगी होटलों में मिलने वाले ये महँगे से सूप हमने बहुत आसानी से बनाया है। इसे हमने बहुत ही कम सामान के साथ तैयार किया है। वीडियो को आप लोग एंड तक ज़रूर देखें, इस रेसिपी को ट्राई करें। रेसिपी पसंद आती है तो लाइक शेयर कीजिए, चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब करके जाएं। तो चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं। एक कढ़ाई लेंगे या पैन लेंगे, उसमें एक टेबल स्पून ऑयल डाल देंगे, इसमें एक तेज़पत्ता डाल देंगे और 10-12 काली मिर्च के दाने डाल देंगे। इसको हम थोड़ी देर सौटे करेंगे 20 से 30 सेकंड तक। इसका फ्लेवर ऑयल में आ जाए तो इसमें हम चिकन शामिल कर देंगे। ये चिकन 300 ग्राम है और हमने यहाँ पर इसको बोन के साथ लिया है। आप बोनलेस भी ले सकते हैं, लेकिन बोन के साथ जो सूप हम लोग बनाते हैं वो ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। अब इसमें हम चार लहसुन की कलियाँ और एक इंच का टुकड़ा अदरक का डाल देंगे और सारी चीज़ों को इस तरह से हम फ्राई करेंगे। फ्राई करके जब हम लोग चिकन का सूप बनाएंगे तो चिकन के सूप हमारे बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेंगे। अब इसमें हम एक टीस्पून नमक डाल देंगे और इसको मिक्स करेंगे। नमक जाते ही चिकन थोड़ा सा पानी छोड़ेगा और फिर इस पानी के साथ चिकन को हमको भून लेना है और इस पानी को जला देना है। इस तरह से जब हम लोग बनाएंगे तो ये बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेंगे और इसमें एक सौंधापन आ जाएगा। तो देखिए चिकन पे गोल्डन मार्क्स दिखने लगे हैं और चिकन को हमने यहाँ पर पाँच मिनट मीडियम आंच पर भून लिया है और चिकन का देखिए कलर चेंज हो गया है और इसका जो पानी था वो भी ड्राई हो चुका है। चिकन का इस तरह से पानी आपको ड्राई कर देना है, फिर इसमें पानी शामिल करेंगे। तो यहाँ पर हम दो लीटर पानी डाल रहे हैं। हम खुले मुंह के बर्तन में इसको बॉयल करेंगे, इसलिए हमने यहाँ पर दो लीटर पानी डाल दिया है। आप इसको कुकर में भी बना सकते हैं, तो कुकर में आप पौने दो या डेढ़ लीटर पानी डालिएगा। आप कुछ नहीं करना है, इसको 10-15 मिनट हमें बॉयल करना है। तो यहाँ पर चिकन हमारी बॉयल हो रही है, साथ ही हम नूडल्स भी बॉयल कर लेंगे। इसमें जो शामिल करेंगे नूडल्स में आपको थोड़ा सा ऑयल और हाफ टी स्पून नमक डाल के बॉयल कर लेना है। साथ ही साथ इसमें जाने वाली सब्जियां भी चॉप कर लेते हैं। ये कितनी है और कब डालनी है सूप के साथ ही आपको बता देंगे। तो यहाँ पर देखिए पंद्रह मिनट हो चुके हैं, गैस की फ्लेम बंद कर देंगे। चिकन हमारी अच्छे से बॉयल हो चुकी हैं। इसको देख लेते हैं कि ये पक गए कि नहीं। तो यहाँ पर बोटियाँ पक गई हैं, तो इसको हम निकाल लेंगे और ये जो यखनी है इसको छान लेंगे।
और ये जो चिकन है, इसको हम श्रेड कर लेते हैं। अच्छे तरीके से हड्डियों से बाहर कर देंगे। चलिए अब सूप बनाना शुरू करते हैं। एक कढ़ाई में एक टेबल स्पून देसी घी गरम करेंगे। आप यहाँ पर बटर ले सकते हैं, ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसमें हम दो तीन लहसुन की कलियाँ हैं, बारीक चॉप की हुई और एक चम्मच अदरक है, तीन हरी मिर्च है। सारी चीज़ों को हमने बहुत ही बारीक सा चॉप किया है। इसको एक मिनट पकाएँगे, बहुत ज़्यादा इसका कलर वगैरह नहीं चेंज करना है। अब इसमें हम ये प्याज शामिल करेंगे। तो प्याज ये जो हरी प्याज होती है उसका पीछे वाला है, इसको हमने बारीक सा चॉप कर लिया है और ये दो छोटी छोटी सी प्याज हैं, दो टेबल स्पून के करीब, बहुत ज़्यादा प्याज नहीं डालना है। इसे भी 20-30 सेकंड फ्राई करेंगे। फिर इसमें हम लोग ये दो तीन टेबल स्पून शिमला मिर्च और एक बड़ी साइज़ की गाजर थी, इसको हमने ग्रेट कर लिया है, शामिल कर देंगे और इसको मिक्स करेंगे। गाजर इसमें ज़रूर डालिएगा, गाजर से इसमें बहुत अच्छा सा फ्लेवर आएगा। टर्की सूप हो या कोई सूप हो, गाजर और शिमला मिर्च के बिना ये अधूरा है। इसको एक मिनट हम लोग फ्राई कर लेंगे, फिर इसमें श्रेडेड चिकन डाल देंगे। हम इस तरह से चिकन को फ्राई करके सूप बनाएँगे। यहाँ पर थोड़ी देर इसे एक मिनट हमें भून लेना है। इस तरह से इसमें सौंधापन आ जाएगा। तो देखिए एक मिनट हो चुके हैं, चिकन भी अच्छे से भून चुकी है यहाँ पे। इस तरह से ज़रूर बनाइए तो आप देखिएगा आपका सूप बहुत ही ज़्यादा जायकेदार बन के तैयार होगा। यखनी को हमने छान लिया था, अब इसमें हम इसको शामिल कर देंगे। और ये देखिए यखनी जाते ही यहाँ पर ये बॉयल आना शुरू हो जाएगा बहुत जल्दी, क्योंकि यखनी हमारी गर्म है और सारा काम हमने बहुत जल्दी से कर लिया था। अब इसमें हम टेस्ट के मुताबिक हाफ टी स्पून नमक शामिल कर देंगे और साथ ही इसमें नूडल्स शामिल कर देंगे। नूडल्स को आप पहले छान लीजिए, फिर इसको ठंडे पानी में रख दीजिए तो इस तरह से ये खिले खिले से बनेंगे। और जब आपको इसे सूप में डालना है तो निकाल के डाल दीजिए। तो देखिए नूडल्स यहाँ पर खिले खिले से हैं। इसमें हम एक टेबल स्पून चिली सॉस डाल देंगे और एक टेबल स्पून सोया सॉस डाल देंगे और एक टीस्पून यहाँ पर हम क्रश करके काली मिर्च डालेंगे। क्रश करके डालने से इसमें बहुत अच्छा सा टेस्ट आता है। अब तमाम चीज़ों को मिक्स कर लेते हैं। गैस की फ्लेम आप मीडियम टू हाई रखिए और अब इसमें हम शामिल करेंगे दो टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर। इसको थोड़े से पानी में हम घोल के डाल देंगे और फ़ौरन से चम्मच चलाएँगे, इसमें गुठलियाँ वगैरह ना पड़े। आप इस सूप में वाइट विनेगर भी डाल सकते हैं हाफ टी स्पून, लेकिन अभी हमारे यहाँ सबको सर्दी खांसी है इसलिए हमने स्किप कर दिया है। अब इसमें हम शामिल करेंगे तीन टेबल स्पून यहाँ पर केचप। केचप डालने से इसमें बहुत ही अच्छा सा जायका आ जाता है। आप ज़रूर इसे शामिल कीजिएगा। रेस्टोरेंट वगैरह में इस तरह से केचप, चिली सॉस वगैरह सभी कुछ शामिल किए जाते हैं, इसलिए वो सूप बहुत ही ज़्यादा जायकेदार लगता है।
कॉर्नफ्लोर डालने के बाद तीन चार मिनट इसे पका दीजिए, इसका कच्चापन दूर हो जाए और सूप हल्का सा गाढ़ा भी हो जाए। आप चाहें तो यहाँ पर एक टीस्पून मैदा भी डाल सकते हैं। अब गैस की फ्लेम हम बंद कर देंगे और इसमें हरा प्याज बारीक चॉप करके डाल देंगे और बस इसको मिक्स कर देते हैं। इसे हम आठ दस मिनट के बाद सर्व करेंगे क्योंकि ये बहुत ज़्यादा गर्म होते हैं। और फिर ये देखिए, इसको हमने दस मिनट रेस्ट दिया तो इसमें अच्छी खासी थिकनेस भी आ गई है। अगर आप इसमें मैदा शामिल करेंगे तो ये ज़्यादा थिक हो जाएंगे, लेकिन हमने बहुत ज़्यादा अनहेल्दी नहीं बनाया है, आपने तो देखा है। बहुत ही मज़ेदार जायकेदार Turkishsoup रेडी हो चुका है। थोड़ा सा गार्निशिंग करेंगे, हरा प्याज डाल देंगे। आप लोग भी इस रेसिपी को ट्राई करें। अभी के बदलते मौसम के लिए ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। नज़ला सर्दी खांसी में ये सूप पीने में बहुत ज़्यादा मज़ा आता है। आप लोग इसे ज़रूर से बनाएं। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए, तभी हमारी रेसिपी आपको समझ में आएगी। आप इस रेसिपी को अपने फैमिली फ्रेंड में शेयर भी कर दीजिएगा। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।